दोस्तों ये काई ये उस वक्त की है, चैहा हमारी तुनिया, जिसमें हम सब रहते हैं, ये पूरी तरीके से खत्म हो चुकी है और बचे कोचे लोग बड़ी से रोबोटिक सिटीज में रह रहे हैं यह रोबोटिक सिटीज एक बहुत बड़ी गाडियों की तरह है दोस्तों जो की मौव करती रहती है एक जगे से दूसरी जगे तक और यहीं पर दोस्तों हम सबसे बड़ी moving city को देखते हैं जिसका नाम है London City London City की commander 3DS अपने staff को command देते हैं एक छोटी city को पकड़ लिया जाए ताकि उसका सामान और खारा चील लिया जाए मतलब चीना जप्टी का दोर आगया है दोस्तों और यहाँ पर हम बड़ी London City को इस छोटी city का पीछा करते हुँ देखते हैं छोटी moving city पर एक ललकी भी मौझूद होती है जिसने अपना चेरा नकाप से टका होता है यह छोटा engine स्पीड में बहुत कम रखतार में था जिसकी वज़े से London City इसकी पास से पास आता जा रहा था और पर रंत में क्या होता है दोस्तों London City अपना तरवाजा खोल कर इस छोटी engine को पकड़ लेता है और इस छोटी engine के टुकले टुकले कर दिया जाते है दो और इसको एक आख की चलती हुए भटी में डाल दिया जाता है दोस्तों और इस फरनेस यानि की यह भटी इस पूरी London City का पावर सोर्स होती है जिसकी वज़े से सिटी कहीं भी आ जा रही होती है इस छोटी सिटी के लोगों को भी पकड़ दिया जाता है London City ने बिल्कुल भी नहीं पकड़ना चाती है बलकि उन्हें काम देना चाते है लेकिन छोटी सिटी वाले लोग यकीन नहीं करते हैं उन्हें लगता है कि जैसे हमें मार दिया जाएगा यहाँ पर थेडियास आकर इनकी साथ बातचीत करते हैं और बोलते हैं कि आप सब को यहाँ पर उसी तरह से ट्रीट किया जाएगा जैसे कि बाकी हमारे लोग यहाँ पर रहते हैं यहाँ पर हम एक कैरेक्टर टॉम को दिखाया जाता है जिसको पुराने दोमाने की चीज़े जमा करने का बहुशोक होता है और वो हिस्ट्री में और टेक्नोलोजी में महारत रखता है यहाँवर टॉम से मिस्टर वेलेंटाइन की बेटी मिलती है वो टॉम से जानना चाहती है कि अगर हमारी दुनिया खत्म हो गई तो दुनिया खत्म होई कैसे थी तो पहले हम जमीन पर रहते थे फिर यह सब चेंजिस कैसे आ गए टॉम उसको बताता है कि हमारी दुनिया मेडियूसा की वज़ खतम हुई है जो कि एक क्वांटम वैपन था इस क्वांटम वैपन की वज़ से सर्फ साथ मिनिट में पूरी दुनिया तबाओ गई थी और जो बच्छे कुछे लोग थे उन्होंने पुराने तरह की जिन्दगी छोड़ कर ऐसे बड़े बड़े लंडन सिटी जैसे इंजिन बना लिए जिसमें वो भी रह रहे हैं इसके अलावा अभी भी कुछ ऐसे लोग हैं जो पुराने तरीके से रह रहे हैं और जो इन मौटल इंजिन्स के खलाफ है टॉम अपने पुराने समान को देख रहा होता यह वही समान होता है जो चोटी सिटी से लंडन सिटी में हासल किया होता यह सब देखिय रहा होता है ऐसी टाइम थेडियस वहां पर आ जाता है और वह टॉम को उसके काम के लिए शाबासी देता है तॉम तो पूछता है कि तुम तो पाइरेट बनना चाते थे तुमने उसकी ट्रेनिंग भी ली थी तो तुम ऐसी रिसर्च क्यों करने लगए टॉम उसे बताता कि आलात की वज़े से मुझे अपने ट्रेम को छोड़ना पड़ा और ये काम करना पड़ा वो अपने इस काम में बहुत खुश भी है अब हम उसकी लड़की को देखते है जो नकाब होच थी स्माल सिटी वाली लड़की वो चाकू लेके थेडियस की तरफ बढ़ रही होती है ताकि उसे मार सके टॉम उसको देख लेता और वो उसे रोगने की कोशिश करता है लेकिन खामयाब नहीं हो पाता और वो मास्क वाली लड़की थेडियस को चाकू मार डालती है चाकू मारते ही लड़की कहती है कि ये सब मेरी मा का बतला था हेस्टर शॉह जिसका नाम था नाम सुनते ही थेडियस परिशानी सबस लड़की वो देखता है ये दोबारा थेडियस को माने की कोशिश करती है दोस्तों लेकिन इतनी देर में टॉम पहुंच जाता है पहुंच जाता है और वो ये लड़की तॉम को बताती ही कि जो थेडियस है ना यह ऐसा नहीं है जैसा दिखता है यह बहुत ही कमीना इंसान है उसे ने मेरी माखों भी मारा था और यह कहते ही वह अपना हाथ छुडवाती है और उस पढ़ने से कुएं के अंदर किर जाती है जहां से सारा गंदर निकल के बाहर जा यानि कि इस फरनेस का वेस्ट मिटीरियल इस चेके से निकल कर एंजिन से बाहर जा रहा होता है और यह लड़की भी वहीं से पाहर निकल जाती है इतनी देर में थेडियस भी यहां पर पहुंचाता है डॉम घबराई हुए हालत में थेडियस को बताता है कि वह लड़की प पापा से टॉम के बारे में पूछती है थेडियस यहां पर एक्टिंग करते हुए कहता है कि टॉम और बुझे लड़की थी ना वो तोनों आपस में लड़ाई करते हुए नीचे गिर गए इसका मुझे बहुत अफस है बेटा वो एक अच्छा लगा था जाहिर है थेडिय इस एक हवाई जास को भेजता है ताकि वो कनफर्म कर सके वो लड़की और टॉम दोनों मर चुके है या जिन्दा है वो जास देखता है लेकिन उन्हें कुछ मिलता नहीं है क्योंकि ये दोनों पहाड़ी चोटियों में चुपे हुए होते हैं एस्टर अपना चाको निकाल घर टॉम को धंकी देती है कि तुमने अगर तो मुझे ना रोका होता ना तो मैं थेडियों को मार देती है एस्टर यह ऐसे जाने लगती है लेकिन टॉम उसको रोकता है उससे हेल्प मांगता है वो कहता है कि मैंने अपने पूरी जिंदगी लंडन सिटी में वो गजा रही यहां पर यह एनरजी सोर्स के लिए फ्यूजन सेल्स का इस्तिमाल कर रहे था है यह पूरा सीक्रेट प्रोजेक्ट सब लोगों दो छुपके हो रहा था दोस्तों यानि कि थेडियों के सीनियर आफिसर्स को भी इस बारे में कुछ नहीं पता था कि थेडियों ऐसा कुछ कर करने दोस्ति है कि तुम्हें काम करो तुम समंदर के बीच में मौजूद एक कैदी से मिलो मौनस्टर है वहर वक्त हैस्टर शौक का नाम लेता रहता है वह उसको मारना चाहता है थेडियों स्टूरंथ इस बात को पसंद कर लेता और जाके उस मौनस्टर से मिलने लगता है जिसकी आँखें हरे खलरुए institutions ही होती है और बहुत ही तरावनी होती है दोस्तों 30.80 पर हमला कर देता है और इसी हमले से बें मॉंस्टर भी आजाद हो जाता है और हैस्टर को मारने के लिए उसकी तलाच में चला जाता है हेस्टर और टॉम बहुत ही पुरानी ब्रेड खा रहे होते हैं क्योंकि इनकी बास खाने को कुछ और मौजूदी नहीं होता है खाना खाके दोनों सो जाते हैं कुछ बड़े मोटल एंजिन की अबास से हेस्टर की आँगे खुल जाती है वो देखती है कि टॉम कुछ एंजिन से हेल्प मांग रहा है लेकिन टॉम नहीं जानता था कि वो सिटीज लोगों का शिकार करती है और उनों को खबजे में ले लेती हैं वो शिकारी सिटीज इन पर हमला कर देती है लेकिन उसी वक्त एक और सिटी जो सेंटीपीट की तरह होती है वो इनकी चान बचा लेती है लेकिन इनको बचाने वाले लोग इनका बहुत ख्याल रखते है और उनको चाय पीने के लिए भी देते हैं अरी हरी चाय बसारी कैसी चाय यार दूसरी दरफ लॉट थेडियस की बेटिया को लगता है कि उसके पपा की जान खतरे में इसलिए वो अपने टॉम का जो दोस्त था रहा जो उपा ख़ड़ा हो के देख रहा था जहां कर रहा था उसी से आके मिलती है यह वही दोस्त है जिसने टॉम और हेस्टर को उस कुए से करते हो देख लिया था दोस्त तो थेडियस की बेटियस से पूछती है कि तुम कुछ ना कुछ जानते हो तुम मुझे हल्प करो मुझे कुछ बता हो टॉम का दोस्त कहता है वो कहते है कि मेरे पिता की जान को खत्रा है ता है कि उन सिटीज में बहुत खाना है, बहुत हत्यार है, बहुत सारा फ्यूल है, तो इस वेपन के मदद से हम उनको हरा सकते हैं, यह सब सुनकर थेडियस के बेटी बहुत ज़्यादा डिसपॉइंट हो जाती है बचारी, फिर से हम हैस्टर और टॉम को देखते हैं, वो ल भी नहीं खूथता है, बहुत कहता है, हम साथ ही रहेंगे, अब इनकी हल्प करने वाले लोग इनको ऐसी जगह पर ले आते हैं, जहां पर सिंदा लोगों की बोली लगाई जाती है, यहारे कि उनको बेचा जाता है, हैस्टर शौकी बोली लगी रही होती है, और एक रेंड और टॉम की जान बचा कर उने वाँसे भगा ले जाती है, लेकिन उसी टाइम वो ग्रीन आइज मॉनस्टर भी वहाँ पर आ जाता है, और यहां पर हम यह भी देखते हैं, कि हैस्टर शौकी बोली लगी होता कि कैसे जानती है, काफी मुश्किल की बाद एना फैंग, उन द इसको मैं श्राइक कहती हूँ, इसी ने मुझे पाला, बड़ा किया, मेरा ख्याल रखा, मेरी माँ को जब थेडियस ने मार दिया था ना, तो मेरा कोई सारा नहीं था, और मैं इसी क्रीन मॉंस्टर को मिल गई थी, इसने मुझे पाला, मेरा ख्याल रखा, मुझे खाना वा वाहादा कर लेती है लेकिन जो उसे कुछ दिन पहले पता चला होता है कि अभिस जिंदा है और वह कहां पर तो उसे मानने का इरादा करके उस मॉंस्टर के पाज से भाग जाती है यह वजा थी फिर सेर्म स्थे बाद से बाग चुकी थी और उसने अपना वादा तोड़ा था अब आदा ये था कि भाईया वो उस जैसी मॉंस्टर बन जाएगी लेकिन वो भाग चुकी होती है इसी वज़े से इस मॉंस्टर वो गुसा आता है और वो हैस्टर को जांसे मार दिना चाहता था फिर से अब हमें एक बाई लंडन सिटी को दिखाया जाता है दोस्तों जो कि अपनी डिसाइड़ डिरेक्शन की वज़ा है किसी और ही डिरेक्शन में जा रही है जब थेडियस की सीनियर ओफिसर को इवाद पता चलती है तो वो उस चर्च में उससे मिलने आता है उससे कहता ह लागे मेरी मर्जी के अलावा तुम यह कर कैसे सकते हो थेडियस का सीनियर ओफिसर देखता है कि थेडियस एक बहुत ही बड़े सीक्रेट प्रोजेक्ट पर गाम किर रहा है और यह कुछ और नहीं बलकि वही मेडियूसा प्रोजेक्ट है इसी प्रोजेक्ट की वज़य से से बहुत सालों पहले हमारी दुनिया भी तबहा हो चुकी थी अब थेडियस वही तो एपन दुबारा बना चुका होता है थेडियस का सीनियर आफिसर उसे रोकने की वोचिस्ट करता थेडियस अपने सीनियर आफिसर को भी निप्टा देता है यह सब होता थेडियस की बेटी और टॉम का दोस्त भी देख रहे थे यानि कि थेडियस की बेटी को अपने पिता की सच्चाई का पता चल चुका था दूसरी तरफ एना फैंग अपने हवाई अड़े पहुंच जाते हैं और अपने जास को यहाँ पा लेंड कर देते हैं वो अपने साथियों से मिलती है और टॉम और हैस्टर को भी उन से मिलवाती है इनको पता चलता है कि लंडन सिटी हमारी तरफ आ रही है बहुत जादा स्पीड से यानि कि हम पर अटाइक करना चाहते है एना फैंग ने बताती है कि थेडियस के पास मेडियोसा सिस्टम भी है तो हमें टरने की बहुत जरूरत है उसे लोक ने का एकी तरीका है कि हम उस सिस्टम को क्रैश कर दें जिसका अभी तक हमको कोई अल नहीं मिल पाया है हैस्टर शोव अपने पास्ट को याद करते हुए बताती है कि उसकी मा और थेडियस बहुत अच्छे दोस्त थे दोनों बहुत ही प्रोफेशनल साइन्टिस्त थे लेकिन जब उसकी मा ने मेडियोसा को कंट्रोल करने वाली मशीन इजात की ना तो उसको देख के थेडियस क के अंदर लालच आ गया और थेडियस इतना अरामी था कि उसकी माफ़न इफ्टा दिया पूरा क्रेडिट ताकि वो खुद हासल कर सके उस मशीन मेडियोसा की पावर भी खुद ही कंट्रोल करें अब इसका सरव एक ही हले दोस्तों कि हमें वो क्रैश ड्राइब मिल जाए ज से एरपोर्ट को पूरी तरीके से तबाह करने लगता है सभी सॉलनरो स्मस्टर को माने ोशित करते है लेकिन इस पर तो घंटा को डशार नहीं हो रहा सिंखता है यह मॉंस्टर कभी नहीं चाहता था कि मेरे किसी भी काम की वज़ए से हैस्टर को रोणा पड़े स्युदा स पड़े अब हम दूसरी देखते हैं कि यहीं मॉंस्टर डामेज होने लगता है यानि तबाह होने लगता है क्योंकि मरने से पहले वह स्टर को एक लॉकिट देता है उसे बताता है कि जब तो मुझे मिली थी ना तो लॉकिट तुमारी गर्दन में था इसको मैंने संबाल के र डिशनल लाइफ जी रहे थे अब हम फिर से थेडियस को देखते हैं जो अपने लोगों में अनॉंस्मेंट करवाता है कि हम सरॉंग की वाल को गिरा देंगे अब सरॉंग की वाल दोस्तों जो की बहुत ही मजबूत है जो कि आज से पहले कोई गिरा नहीं सका है अलगिन थे हैं एना अपने सीनियर ऑफिसर गवरंडर से एजाज़त मांगती है कि हमें पहले लंडन सिटी पर एटाग कर देना चाही क्योंकि अगर हमने पहले एटाग नहीं किया ना तो थेडियस मेडियूसया के मदद से हमारी सिटी को भी तबाह कर देगा गवरंडर एजाज़त द अंदर देखती है कि इसके अंदर तो वही क्रेश ड्राइब है चुकि मेडियूसया को क्रेश करने में उनकी हल्प कर सकती है वाह लग गया जैकबाट वो इसकी जाज़ प्रताल करने के लिए टॉम के पास जाती है दूसरी तरफ थेडियस इनके पास पहुंच जाता है और लंडन सिटी की तरफ अटाक करते हैं राशते में जाते हुए इनके बहुत से सैल्जस मारे जाते हैं बहुत से जाज़ दबाए हो जाते हैं लेकिन आँकर में कुछ लोग लंडन सिटी में पहुंची जाते हैं यहाँपर एै 1 एwall देडियस के आपस इसक ठीम चामर जाता ह और उससे क्रेश कर देती है यानि या भी ये सिस्टम शट डाउन हो चुका था दूसरी तरफ लडाई मैना फैंग काफिया तक हायल हो जाती है और वेस्टर से कहती है कि तुम यहाँ से बाग जाओ लेकिन लडाई मैना फैंग की मौत हो जाती है तेरियस चर्ट से बाहर निकलता है और उसको अपनी बेटी मिलती है वो उससे कहता है कि चला हो मैं से भाग जाते है लेकिन इसकी बेटी उसकी सचाई जानती थी और उससे कहती है कि मैं खूरी इंसान के साथ नहीं जाना चाहती वो खुद जाने लगता है बचाईरा होता है कि हैस्टर थेरियस का रास्टर रोख लेती है क्योंकि वससे बदला लेना चाहती थी लेकिन थेरियस यहाँ पर एक सच बताता है कि हैस्टर तुम मेरी बेटी हो तुम्हारी मा और मैं बहुत ही क्लोस थे हमारे बीच में संबंद बनाओ तुम पैदा हो गई थी इस उनकी एस्टर को बहुत शौक लगता है दूसरी तरफ थेडियस की बेटी लंडन सिटी के कंट्रोल रूम में जाती है क्योंकि इनकी जो मोटल सिटी थी ना वह बहुत तेजी से उस वाल की तरफ बढ़ रही थी ज जाने कि वही बटी जहां से लंडन सिटी को पावर मिल रही थी आगे चलने में और आगे पढ़ने में ताकि ये रुख जाए अब ये उसको पूरे तरीके से तबाह कर देता है टॉम देखता है कि थेडियस और हेस्टर में अभी भी बहुत लड़ाई चल रही है और टॉम इनकी तरफ आता है थेडियस को बचा कर अपने साथ ले जाता है और हेस्टर वही पर नीचे गिर जाता है लेकिन जब वो देखता है कि जहां पर वो गिरा होता है लंडन सिटी बिल्कुल उसी की तरफ आ रही होती है वो उसको देख कि अपनी आगे बंद कर लेता है और ल च्रीन के बार बर फोने ने से कि बहुंपता हैं और इसा में डुम के साथ किने लिग जाते हैं।